फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? जी के भाई मास्टर सन्नी चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आने वाली वीडियो की हम नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आपके लिए हम शिक्षा और जो बोर्ड से रिलेटेड वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और ज़रूर कर दें। चलते हैं फ्रेंड्स वीडियो की तरफ। आज हम आपके आपके सामने वीडियो लेकर आए हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र शिक्षा मनोविज्ञान का पार्ट थ्री लेकर आया हूँ, जिसमें संपूर्ण बाल विकास कराई जाएगी। इससे पहले मैं दो पार्ट अप, पार्ट अपलोड कर चुका हूँ। चलते हैं फ्रेंड्स वीडियो की तरफ। पहला क्वेश्चन है, विकास की प्रक्रिया संबंधित है अधिगम से एवं कौशल अधिगम से। और नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, विकास की मंद गति की स्थिति में अधिगम होता है, मंद होता है। और नेक्स्ट है, अधिगम के लिए आवश्यक है बालक की मानसिक स्वस्थता एवं शारीरिक स्वस्थता। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौशलात्मक अधिगम के लिए प्रमुख आवश्यकता होती है शारीरिक विकास की। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थि विकलांग बालकों के समक्ष अधिगम प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न होती है शारीरिक विकास के कारण। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तित्व को प्रभावशाली बनाने तथा व्यक्तित्व गुणों के सीखने में आवश्यक होता है शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक विकास। और नेक्स्ट है, स्वस्थ शरीर में निहित है स्वस्थ मन। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, गतिविधि आधारित अधिगम के लिए आवश्यक है शारीरिक एवं मानसिक विकास। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकलांग बालकों के समक्ष विद्यालय में समायोजन की समस्या का प्रमुख कारण होता है शारीरिक विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक विकास को इसलिए महत्वपूर्ण माना जाता है क्योंकि यह मानसिक विकास में योगदान मानसिक विकास में योगदान है, यह अधिगम में योगदान है देता है और यह कौशलों को सीखने में योगदान देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसिक रूप से मंद बालक का अधिगम स्तर कम होता है क्योंकि यह बालक विषय वस्तु पर ध्यान नहीं दे पाते, इनका मानसिक विकास पूर्ण नहीं हो पाता। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवधान का समस्त संबंध होता है मानसिक विकास से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मृति विहीन बालक का अधिगम स्तर निम्न होता है क्योंकि उसका मानसिक विकास नहीं होता। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक अपनी शैक्षिक समस्याओं का समाधान करने में असमर्थ है तो माना जाएगा मानसिक विकास का अभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावी एवं उच्च अधिगम के लिए आवश्यक है मानसिक विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम से संबंधित मानसिक शक्तियां है स्मृति, अवधान, चिंतन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में अधिगम प्रक्रिया हेतु बालकों का समूह विभाजन किस आधार पर किया जाता है? मानसिक विकास के आधार पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिगम प्रक्रिया में चिंतन की प्रभावशीलता प्रदर्शित करती है उच्च मानसिक विकास को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम प्रक्रिया में प्रमुख भूमिका होती है मानसिक शक्तियों की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कार्यों को सीखने में सफलता के लिए आवश्यक है उचित शारीरिक विकास और उचित मानसिक विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च मानसिक विकास के लिए आवश्यक है उत्तम स्वास्थ्य। मानसिक विकास की मंदता प्रभावित करती है अधिगम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावशाली बालकों का अधिगम स्तर उच्च पाया जाता है क्योंकि उनका मानसिक विकास होता है, उच्च होता है। अरस्तु के अनुसार शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य माना जाता है मानसिक शक्तियों का विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक के मानसिक स्वास्थ्य का प्रभाव पड़ता है शिक्षण अधिगम दोनों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग प्रमुख रूप से अधिगम में उन छात्रों के लिए किया जाता है जो छात्र जो छात्र है प्रभावशाली उच्च मानसिक विकास वाले। संवेगों का संबंध होता है मूल प्रवृत्ति से। अधिगम की प्रक्रिया के प्रभावी रूप से विकसित होने के लिए आवश्यक है संवेगात्मक स्थिरता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौतिक विकास एवं अधिगम के मूल में समावेश है संवेगात्मक विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सृजन की क्रिया किस संवेग से बाधित होती है? घृणा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवहार के सीखने में योगदान होता है संवेगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैशवावस्था में प्रमुख रूप से विकसित होता है प्रेम, भय और क्रोध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवहार में मर्यादा का समावेश पाया जाता है संवेगात्मक स्थिरता के कारण एवं संवेगात्मक अस्थिरता के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक शीघ्रता से निर्णय लेने की क्षमता सीखता है किशोर अवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तित्व निर्माण एवं विकास की प्रक्रिया में योगदान होता है संवेगों का स्थायित्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किशोर भूख लगने पर खाना बनाने का प्रयास करता है तथा खाना बनाना सीख जाता है, उसका यह प्रयास माना जाता है संवेग द्वारा सीखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक को धन की आवश्यकता होने पर पिता से धन माँगता है, इसके लिए उपेक्षा मिलने पर धन कमाने के लिए विभिन्न कौशलों को सीखने लगता है। इस का कार्य में किस संवेग का योगदान होता है? आत्म अभिमान का।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बालक मर्यादित व्यवहार को सीखता है, इसके मूल उद्देश्य निहित होता है चारित्रिक, नैतिक, सामाजिक विकास का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुनरो के अनुसार चरित्र में समावेश होता है स्थायित्व का एवं सामाजिक निर्णय लेने का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चारित्रिक विकास के अंतर्गत विकास संबंधी क्रियाओं को बालक सीखता है आत्म अनुशासन, मर्यादित व्यवहार, नैतिक व्यवहार। चरित्र को माना जाता है सामाजिक धरोहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चारित्रिक विकास संबंधी क्रियाओं को बालक सीखता है पूर्वजों से, परिवार से, शिक्षक एवं विद्यालय से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक सत्य इसलिए बोलना सीखता है क्योंकि यह चरित्र का सर्वोत्तम गुण उसकी यह सीख की प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक चोरी करना छोड़कर सत्य का आचरण सीखता है तो उसको सीखने की प्रक्रिया के मूल में समावित होता है चारित्रिक विकास की भावना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छे चरित्र की ओर संकेत करता है नैतिकता, मानवता और कर्तव्यनिष्ठा। नेक्स्ट है, हम की भावना से संबंधित क्रियाओं को बालक किस अवस्था में सीखता है? बाल्यावस्था में। और बालक विद्यालय में शिक्षक के गुणों को ग्रहण करता है क्योंकि वह शिक्षक को स्वीकार करता है। इस, इसका आंसर है चरित्रवान व्यक्ति के रूप में। नेक्स्ट है, नैतिक क्रियाओं को सीखने के समय बालक की आयु होती है लगभग चार वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक अपनी क्रियाओं को परिणाम के आधार पर सीखने का प्रयास किस अवस्था में करता है? पाँच वर्ष से छः वर्ष में। क्रो एंड क्रो के अनुसार जन्म के समय बालक होता है सामाजिक व असामाजिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक सामाजिक व्यवहार को तीव्र गति से सीखता है। इसका आंसर है सामाजिक विकास की अवस्था में। नेक्स्ट है, सामूहिक व्यवहार को बालक प्रथम रूप में सीखता है शैशवावस्था के अंत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिरोह गिरोह बनाने की प्रवृत्ति बालक सीखता है बाल्यावस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक भावना से संबंधित कार्यों को बालक सीखने लगता है बाल्यावस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आत्म प्रेम अर्थात स्वयं को आकर्षक बनाने की गतिविधियों को बालक सीखता है किशोर अवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किशोर अवस्था में बालकों द्वारा समायोजन की प्रक्रिया को सीखने में अस्थिरता का समावेश होने का कारण है संवेगों की तीव्रता। नेक्स्ट है, सामाजिक कार्यों में उत्साह एवं तीव्रता का प्रदर्शन एवं उन्हें सीखने की प्रक्रिया किस अवस्था में तीव्र गति से संभव होती है? किशोर अवस्था में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक विकास एवं कार्यों को सीखने में प्रभाव होता है वंशानुक्रम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक को सामाजिक गुणों को सीखने में सहायता करता है खेल व पाठ्यक्रम सहभागी क्रियाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक क्रियाओं को सीखने के लिए आवश्यक है उत्तम स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य, संवेगात्मक स्थिरता। नेक्स्ट है, क्रो एंड क्रोक के अनुसार कौन से विकास का साथ साथ चलते हैं? कौन से विकास साथ साथ चलते हैं? सामाजिक विकास एवं संवेगात्मक विकास। हरलोक के अनुसार बालक सर्वाधिक सामाजिक कार्यों को सीखता है समूह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक विकास को प्रभावित करता है संवेगात्मक एवं मानसिक विकास तथा वंशानुक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तथ्यात्मक ज्ञान को सीखने में सर्वप्रथम आवश्यकता होती है भाषाई विकास की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषाई क्रियाओं को बालक सर्वप्रथम सीखता है परिवार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषाई ज्ञान को परिष्कृत परिष्कृत करने का साधन है विद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैशवावस्था में भाषाई तथ्यों के सीखने में सबसे अधिक प्रभावी प्रभाव पड़ता है परिवार की संस्कृति एवं सभ्यता का। शैशवावस्था में भाषाई तथ्यों के सीखने से संबंध सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है परिवार की संस्कृति एवं सभ्यता का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य भाषाई अधिगम की स्थिति में बालक लगभग 200 से 225 तक शब्द किस आयु वर्ग में सीखता है? दो वर्ष में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषाई तथ्यों को कौन अधिक तीव्र गति से सीखता है, बालक व बालिका? नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था भाषाई तथ्यों को सीखने में बालक की सहायता करती है? समुदाय एवं घर, विद्यालय एवं परिवार, सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति। नेक्स्ट है, स्मिथ के अनुसार जन्म के बाद प्रथम दो वर्ष में लंबी अवधि तक रोगग्रस्त होने के कारण भाषाई विकास की क्रिया हो जाती है मंद एवं सामान्य। नेक्स्ट है, भाषाई अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है स्वास्थ्य एवं बुद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषाई अधिगम सर्वाधिक प्रभावित होता है हकलाने से एवं तुतलाने से। भाषाई अधिगम प्रभावित होता है सामाजिक स्थिति से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सृजनात्मक विकास में निहित होती है बालक बाल कल्पना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक द्वारा मिट्टी के घर एवं खिलौने का निर्माण करना सूचक है सृजनात्मक विकास का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक में आयु की वृद्धि के साथ साथ कल्पना का स्वरूप होता है मंद। गणित में सृजनात्मक के माध्यम से शिक्षण में बालकों को प्रदान किया जा सकता है गणितीय आकृतियों का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक एक मूर्त मूर्ति को देखकर उसे बचाने का बनाने का प्रयास करने लगता है, उसके इस मूल में समाहित है सृजनात्मकता।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक द्वारा राजा, चोर एवं सिपाही की भूमिका का निर्वहन करना एवं उनकी गतिविधियों को सीखना निर्भर करता है सृजनात्मकता के विकास पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालकों को कविताओं के माध्यम से शिक्षण करवा करना प्रभावशाली माना जाता है क्योंकि कविताएँ में निहित होती है सौंदर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौंदर्यात्मक विकास एवं मूल्य अधिगम से संबंधित है प्रत्यक्ष रूप से एवं अप्रत्यक्ष रूप से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगीत एवं लोकगीत का अधिगम बालक शीघ्रता से सीख शीघ्रता से करते हैं क्योंकि इसमें निहित है सौंदर्य एवं भाव पक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक संसाधनों का अधिगम में प्रयोग करने के लिए छात्रों में किस विकास की आवश्यकता होती है? सृजनात्मकता विकास की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियमों सीखने के नियमों के प्रतिपादक है थॉर्नडाइक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने के नियम आधारित है प्रयास और त्रुटि विधि पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयास एवं त्रुटि द्वारा सीखना ही उद्दीपक प्रतिक्रिया का सिद्धांत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवहार के कारण व्यवहार में कोई भी परिवर्तन अधिगम है, ऐसा क्या कहला कहा गया है? गिलफोर्ड द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावलोव था एक रूसी मनोवैज्ञानिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम के विभिन्न विद्वान व्याख्या करते हैं अधिगम से उत्पन्न एवं व्यक्त होने की प्रक्रिया की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावलोव से पावलोव ने संबंध प्रत्यावर्तन सिद्धांत का प्रयोग सर्वप्रथम किस पर किया? कुत्ते पर। अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत के जनक है कोहलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुकरण सिद्धांत के द्वारा बालक में क्या विकसित किया जा सकता है? सदाचार और सद्व्यवहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस सिद्धांत के अनुसार प्राणी किसी परिस्थिति को देख देख करके तथा अनुभव करके उसकी पूर्ण आकृति बनाते हैं वह है गेस्टाल्ट का का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक को सीखने के समय ही जिस क्रिया को सीखना होता है टेप रिकॉर्डर पर टेप रिपोर्ट रिकॉर्ड करके उसका संबंध मस्तिष्क से कर दिया जाता है, यह कथन है सुप्त अधिगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अधिगम की विधियाँ है अवलोकन विधि, करके सीखना, सुप्त अधिगम व सामूहिक विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण और अधिगम एक सिक्के के दो पहलू है। शिक्षण से अधिगम तथा अधिगम से शिक्षण की प्राप्ति होती है, दोनों गत्यात्मक प्रक्रियाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने के सूझ के सिद्धांत की शैक्षणिक शैक्षिक उपयोगिता निम्न में से नहीं है। यह सिद्धांत समय पर सीखने पर अधिक बल नहीं देता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने का सूझ के सिद्धांत में किस जानवर का प्रयोग किया गया? चिंपैंजी पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है भूख व एवं परिपक्वता, प्रशंसा एवं निंदा, शिक्षण पद्धति एवं अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने में रुकावट आने का कारण है पुरानी आदतों का नई आदतों से संघर्ष, कार्य की जटिलता, शारीरिक सीमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्ष्य प्राप्ति में सूझ का महत्व माना है ड्राइवर का, ड्राइवर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने की एक प्रमुख विशेषता पठार है, यह कथन है रोस का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने में उन्नति पूर्ण संभव है सिद्धांत रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने की आवश्यकता है बालक का पूर्ण व्यक्तित्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने की गति निर्भर करती है सीखने वाले की रुचि पर, जिज्ञासा पर, सीखने वाले की प्रेरणा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने की अंतिम अवस्था में सीखने की गति होती है धीमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखना प्रारंभ होता है जिज्ञासा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने की प्रक्रिया संपादित संपादित होती है शिक्षकों से। नेक्स्ट है, बंदूरा के अनुसार किन प्रतिरूपों का बालकों द्वारा अनुकरण किया जाता है जो पुरस्कृत पुरस्कृत साधनों पर नियंत्रण रखते हैं, जो उच्च स्तर रखते हैं। नेक्स्ट है, अधिगम की प्रक्रिया में किन प्रतिरूपों का अनुकरण नहीं किया जाता? अयोग्य प्रतिरूपों का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य बंदूरा के व्यक्तित्व के सिद्धांत से संबंधित है? सामाजिक पुरस्कार का सिद्धांत, दंड का सिद्धांत, प्रतिरूपों के तादात्म्यकरण का सिद्धांत। और नेक्स्ट है, राम के पिता को परमवीर चक्र प्रदान किया गया क्योंकि उसके पिता सेना में कार्यरत है। उसके पिता को सभी सभी समाज के सामने सम्मानित किया गया। इसके बाद बालकों में देश सेवा की क्रियाओं को भाग लेने की भावना विकास हुआ। यह प्रक्रिया बंदूरा के विकास किस सिद्धांत पर आधारित है? सामाजिक पुरस्कार का सिद्धांत। नेक्स्ट है, एक बालक कक्षा के लिए कक्षा से इसलिए नहीं भागता कि शिक्षक द्वारा अन्य भागने वाले बच्चों को दंडित किया जाता है। उसका यह अनुकरण अनुकरण किस सिद्धांत पर आधारित है? दंड का सिद्धांत। नेक्स्ट है, बंदूरा के प्रमुख रूप से व्यक्तित्व सिद्धांतों की संख्या है दो। नेक्स्ट है, बंदूरा ने अपने सिद्धांत का प्रयोग किया बालकों पर। नेक्स्ट है, बंदूरा के अधिगम सिद्धांत का प्रमुख साधन था फिल्म। नेक्स्ट है, बंदूरा के द्वारा प्रस्तुत अधिगम सिद्धांत में फिल्म के भाग थे तीन। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंदूरा ने प्रमुख रूप से अपनी प्रयोग संबंधी क्रियाओं में किन तथ्यों को स्थान प्रदान किया? पुरस्कार एवं दंड। नेक्स्ट है, बालकों द्वारा प्रतिरूप से किस प्रकार का व्यवहार अनुकरण नहीं किया जाता? दंडित व्यवहार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक द्वारा सर्वाधिक प्रतिरूप के किस व्यवहार का अनुकरण किया जाता है? पुरस्कृत व्यवहार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ता तादात्म्यीकरण का आशय है प्रतिरूप की क्रियाओं को आत्मसात करना। नेक्स्ट है, छात्रों में अंतर्निहित प्रतिभाओं का विकास संभव होता है ता तादात्म्यीकरण का द्वारा। तादात्म्यीकरण की प्रक्रिया से संबंधित तथ्य है प्रतिरूप के व्यवहार से प्रभावित होना, प्रतिरूप का चयन करना, प्रतिरूप के अनेक व्यवहारों का अनुकरण करना। नेक्स्ट है, एक बालक द्वारा शिक्षक एक बालक द्वारा शिक्षण कला को देखकर उसके व्यवहार का अनुकरण किया जाता है। बालक द्वारा बंदूरा के किस सिद्धांत का अनुकरण किया जाता है? तादात्म्यीकरण के सिद्धांत का। नेक्स्ट है, अधिगमकर्ता किसी प्रतिरूप का चयन किस आधार पर करता है? सहानुभूति एवं आत्मीय व्यवहार। नेक्स्ट है, विद्यालय के नियमों का अनुकरण छात्रों द्वारा किया जाता है दंड के आधार पर। नेक्स्ट है, एक बालक अपने सहपाठी राम को दौड़ने में प्रथम स्थान प्राप्त करते हुए देखता है तो वह भी उसका अनुकरण करने लगता है। उसका यह अनुकरण माना जाएगा ईर्ष्या के आधार पर। नेक्स्ट है, एक बालक में खेल के प्रति रुचि अधिक है, इसलिए यह अन्य शिक्षकों की शिक्षकों की तुलना में खेल शिक्षक को प्रतिरूप के रूप प्रतिरूप के रूप में स्वीकार करता है। उसका यह प्रतिरूप चयन आधारित होगा आदतों की समानता। नेक्स्ट है, मोहन अपने बड़े भाई को दूसरे की सहायता करते हुए देखता है, परिणाम स्वरूप वह भी इस कार्य में लगा जाता है। इस प्रक्रिया में प्रमुख भूमिका होता है प्रभाव प्रभावशीलता की। नेक्स्ट है, सामाजिक अधिगम की प्रक्रिया में स्थायित्व की स्थिति उत्पन्न होती है जब कोई घटना बार बार होती है। नेक्स्ट है, सामाजिक रूप से उपयोगी तथा अधिगमकर्ता द्वारा उसकी स्वीकृति उपयोगिता किस क्रिया में उत्पन्न करती है? स्थायी अधिगम। नेक्स्ट है, सामान्य परिस्थितियों में पाँच वर्ष के बालक द्वारा सात वर्ष के बालक की तुलना में कम सामाजिक अधिगम किया जाता है। इसका प्रमुख कारण है आयु परिपक्वता।
नेक्स्ट है, सामाजिक अधिगम की तीव्रता एवं स्थायी गति होती है शिक्षक समाज में। नेक्स्ट है, जिस समाज में सामाजिक नियम एवं परंपरा प्रगतिशील एवं आत्मानुशासन के से संबंधित होंगे, जिस समाज में सामाजिक नियम एवं परंपरा प्रयत्नशील प्रगतिशील एवं आत्मानुसंधान से संबंधित होंगे, उत्तम एवं तीव्र में। रूढ़िवादी समाज में सामाजिक अधिगम की मंदता का कारण होता है अस्वस्थ परंपराएं, अंधविश्वास, अनुपयोगी परंपराएं। नेक्स्ट है, अन्य देशों की तुलना में भारतीय बालकों में सामाजिक अधिगम की गति तीव्र होती है क्योंकि भारतीय समाज का संपन्न है शिक्षा से। नेक्स्ट है, किसी समाज में आंतरिक कलह, संघर्ष एवं अशांति का वातावरण है मंद। लेह लद्दाख की तुलना में दिल्ली में सहने वाले बालक का सामाजिक अधिगम अधिक होगा होता है, इसका प्रमुख कारण है जलवायु। नेक्स्ट है, सामाजिक अधिगम किन परिस्थितियों में उत्पन्न होता है? अधिगमकर्ता के अनुरूप। नेक्स्ट है, सीखने के मुख्य नियमों के अतिरिक्त गौण नियम भी है जो मुख्य नियमों की विस्तार देते हैं। गौण नियम आंसर है बहुप्रतिक्रिया नियम। नेक्स्ट है, निम्न में से जो जो अधिगम के स्थानांतरण का सिद्धांत नहीं है वह है असमान अंशों का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से जो वंचित वर्ग से संबंधित नहीं है वह है अमीर वर्ग। नेक्स्ट है, मूल प्रवृत्तियाँ एक जाति के प्राणियों में एक एक सी होती है, यह कथन है भाटिया का। नेक्स्ट है, पावलोव ने पावलोव ने अधिगम का को सिद्धांत प्रतिपादित किया था, वह अनुकूल प्रक्रिया। नेक्स्ट है, मूल प्रवृत्तियों में आवश्यक होता है अनुभव। नेक्स्ट है, मापन क्रिया जानने वाले मापन किया जाने वाला व्यक्तित्व का प्रयोग पहलू व्यक्तित्व भिन्नता का अंश है, उपयुक्त परिभाषा दी है स्किनर ने। नेक्स्ट है, थॉर्नडाइक का सीखने का मुख्य नियम है सदस्यीकरण सदस्यीकरण का नियम। नेक्स्ट है, अंतर्दृष्टि पर प्रभाव डालने वाले तत्व है बुद्धि, अनुभव, प्रयत्न पर्यंत एवं त्रुटि। नेक्स्ट है, क्रियात्मक अनुबंध का सिद्धांत किस किसकी देन माना जाता है? स्किनर की। नेक्स्ट है, जिन आदतों का संबंध मस्तिष्क से होता है वह है नाड़ी मंडल संबंधी आदतें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब पूर्व प्राप्त अनुभव नवीन समस्या को हल करने में सहायक होता है वह है धनात्मक स्थानांतरण स्थानांतरण। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहता हूं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें क्योंकि आने वाली वीडियो को की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।
और हमारी प्लेलिस्ट में अगर आपको कोई वीडियो सर्च करनी है तो हमारी प्लेलिस्ट में आप आप जाकर चेक कर सकते हैं। क्या पता आपका सॉल्यूशन का हल हमारी प्लेलिस्ट में हो जाए। थैंक यू, धन्यवाद।